नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, आज के इस सेशन में हम एक बार फिर Kumarsambhavam पर चर्चा करेंगे। अपने पिछले आ, कुछ व्याख्यानों में हमने आ, श्लोक संख्या 20 तक आपके लिए लेक्चर्स आयोजित किए और मित्रों बताना चाहेंगे आज के इस लेक्चर में मुख्यतः हम श्लोक संख्या 21 से शुरू करेंगे और कोशिश करेंगे कि आज के आ, इस व्याख्यान में हम Kumarsambhavam पर जो आ, हमने लेक्चर आयोजित किया है या करते आए हैं उसे यहाँ पर समाप्त करें। तो मित्रों बताना चाहेंगे कि इस सेशन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर कांता भाटिया। डॉक्टर कांता भाटिया भारती कॉलेज के Sanskrit विभाग में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। आपने कई किताबों की रचना की है और कई आलेख लिखे हैं। आप नित्य प्रति यही कोशिश करती हैं कि किस प्रकार Sanskrit भाषा इसका प्रचार प्रसार कर सकें और प्रत्येक व्यक्ति Sanskrit में हो सके, Sanskrit को अपने जीवन में अपना सके। मित्रों, अगर आज आप Kumarsambhavam पर प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप सीधे हमारे स्टूडियो में हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमसे हमारे टोल फ्री नंबर के जरिए कॉल कर कर। मित्रों बताना चाहेंगे हमारा नंबर है एक आठ शून्य शून्य एक एक शून्य चार तीन शून्य। नंबर आपको पुनः बता देते हैं एक आठ शून्य शून्य एक एक शून्य चार तीन शून्य। आप सभी से अनुरोध है कि आप लेक्चर के आखिरी दस मिनट में कॉल करें, जिससे इस लेक्चर का धारा प्रवाह हो सके और अंत में आपकी जिज्ञासाओं को भी पूर्ण किया जा सके। तो आइए हम स्वागत करते हैं डॉक्टर कांता भाटिया का और श्लोक संख्या 21 से आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर भाटिया, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद गीतिका जी। सभी दर्शकों, आप सबको नमस्कार। नवरात्रि की शुभकामनाएं। जैसा कि आपको जान, आप विदित है आपको कि हम लोग अपने जो कार्य पाठ्यक्रम है उस पर चर्चा कर रहे हैं इन अपने लेक्चर्स के माध्यम से, और हमारा उद्देश्य ये है कि Sanskrit से संबंधित जितना भी पाठ्यक्रम है वो ऐसे सभी लोगों तक पहुंच जाए जो Sanskrit पढ़ना तो चाहते हैं लेकिन उनको अवसर नहीं मिल पाता कि वो एक रेगुलर रूप में जाकर इसको पाठ्यक्रम के रूप में पढ़ सके। तो इसका लाभ दिलाने के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ CEC वालों का जिन्होंने इस कार्यक्रम को आयोजित किया है। तो मित्रों, अभी तक हम कुमार संभव के जो पहले 20 श्लोक हैं पंचम सर्ग के, उन पर चर्चा कर चुके हैं और उनसे संबंधित मैं आपको बताना चाहूँगी कि हमारी चर्चा का विषय ये है कि पार्वती शिवजी को प्राप्त करने के लिए किस प्रकार से तपस्या करती है।
तो यहाँ तपस्या का वर्णन तो है, ये तो एक तरफ बात है, लेकिन जहाँ बात आती है, अभी बताया भी गया कि Sanskrit को किस तरह से हम ये सिद्ध कर सकते हैं, या सिद्ध क्या, Sanskrit सिद्ध ही है कि ये प्राचीन भाषा नहीं है, इसका साहित्य प्राचीन नहीं है। ये कालिदास का Kumarsambhavam लगभग 2000 वर्ष पुराना तो है ही है, इनके काल के विषय में निश्चित नहीं है, लेकिन फिर भी हम यदि थोड़ा सा भी पुराण विदों पर उनके संबंध में जानें तो हम ये कह सकते हैं कि लगभग 2000 वर्ष पूर्व कालिदास ने ये रचनाएं लिखी थी। तो ये जो पार्वती की तपस्या का वर्णन है, ये यद्यपि 2000 वर्ष पूर्व लिखा गया और आज का विद्यार्थी या आज का युवक या आज का नागरिक ये जिज्ञासा कर सकता है कि आज के संदर्भ में इसकी क्या उपयोगिता है। भाई आज कौन तपस्या करने के लिए जंगल में धूप झेलेगा किसी एक लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए या किसी एक विशेष व्यक्ति को प्राप्त करने के लिए। तो यहाँ मैं आपको मित्रों ये बताना चाहूँगी कि ये जो तपस्या है या ये व्रत उपवास नियम है, ये इनका जो अपना अलग एक महत्व है। ये इसलिए नहीं कि हम प्राचीन काल में व्रत करते थे तो आज हम करेंगे या कोई धार्मिकता से जोड़ के हम करेंगे। वास्तव में इनका प्रयोजन ये है कि हमारे हम लोगों में एक प्रकार से जो कंसंट्रेशन है, जो हमें आत्म संयम आत्मनियंत्रण की भावना है, वो जागृत की जा सके। अन्यथा यदि हम कहें कि व्रतों को धार्मिकता की दृष्टि से, वो अलग बात है, लेकिन आज भी ये जो व्रत करना है या जो तपस्या करना है, ये एक सांकेतिक है, ये हमें आत्मनियंत्रण या आत्म संयम करने के लिए आवश्यक है। तो पार्वती की तपस्या के माध्यम से आज हम ये बताना चाहते हैं कि कोई भी जो भी दुर्लभ वस्तु है, दुर्लभ लक्ष्य है, उसको यदि प्राप्त करना है तो हमें तप अर्थात संघर्ष करना होगा, धूप गर्मी सर्दी को सहन करके अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना होगा। तो यही हमारा उद्देश्य है इस प्राचीन Kumarsambhavam में वर्णित तपस्या के वर्णन के माध्यम से। तो मैं आपके सामने आगे बढ़ती हूँ कि किस प्रकार से पार्वती तपस्या कर रही हैं और उनकी तपस्या की पराकाष्ठा कि जब लगता है कि इतना करने से भी हमको सफलता नहीं मिलती है, तो कहीं ना कहीं हमारी तपस्या में या हमारे संघर्ष में या हमारे परिश्रम में कहीं ना कोई कमी आती है, तब हमें ये चाहिए कि हम अपने परिश्रम को और अधिक बढ़ाएं। तो इसी के माध्यम से मैं सबको ये संदेश जो कि पार्वती की तपस्या का है, ये बताना चाहती हूँ कि यहाँ तपस्या का अर्थ ये है कि हमें जीवन में कुछ भी प्राप्त करना है तो उसके लिए परिश्रम, संघर्ष करना अत्यंत आवश्यक है। तो श्लोक संख्या 21 से मैं आरंभ करती हूँ, जो श्लोक इस प्रकार है। तथाति तप्तम सवितुर्गभस्तिभिर् मुखम तदीयं कमलश्रियं दधौ अपांगयोः केवलमस्य दीर्घयो शनैः शनैः श्यामिकया कृतम पदम। देखिए, इससे पूर्व हमने बताया था कि पार्वती धूप में तपस्या कर रही है, सूर्य के सामने बैठकर अपने चारों तरफ अग्नि प्रज्वलित करके। तो पार्वती का सौंदर्य तो सर्वप्रसिद्ध है ही, तो उस तपस्या का क्या परिणाम हुआ उनके मुख के ऊपर, उसका वर्णन इस श्लोक के माध्यम से किया जा रहा है। ये बताया गया कि सवितुर्गभस्ति भी, सवितुः सूर्य के लिए आता है, सूर्य की गभस्ती किरणों को कहते हैं, तो सूर्य की किरणों से तथाति तप्तम, उस प्रकार से तप्त हुआ। एकदम हम पाँच मिनट के लिए भी सूर्य के आगे यदि ग्रीष्म ऋतु में बैठते हैं तो क्या स्थिति होती है, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पार्वती निरंतर सूर्य की किरणों के सम्मुख अग्नियों में बैठकर तपस्या कर रही है, तो इसलिए उसका मुख जो है सूर्य की किरणों से अति तप्त, अत्यंत संतप्त हो गया, गर्म हो गया और उसका मुख जो है लाल हो गया। और उस मुख ने कमल श्रियम दधौ, मुखम तदीयम, तदीयम इस उसके मुखम, मुख ने कमल की शोभा को धारण कर दिया। देखिए यहाँ पर मुख जिस प्रकार से एकदम से सुंदर मुख और उसमें लालिमा आ जाए तो वो ऐसा ही सुशोभित होता है जैसे कि कमल। तो यहाँ कालिदास ने तपस्या करते हुए पार्वती के मुख की कमल के साथ तुलना की है और उन्होंने एक सत्य बताया कि जब तपस्या या कोई धूप में या गर्मी में बैठा जाता है तो सौंदर्य में और तो अंतर नहीं आता, सुंदरता और बढ़ जाती है। लेकिन पार्वती के जो अपांग हैं, अपांग मीन्स जो आंख के किनारे हैं, जो कि दीर्घ हैं, वो मृगनयनी है, सुंदर नेत्रों वाली है, तो पार्वती के जो दीर्घ जो आंख के किनारे हैं, केवल उन पर धीरे धीरे श्यामिकया कृतम पदम, श्यामिका ने स्थान बना लिया, अर्थात वो थोड़े थोड़े धीरे धीरे काले पड़ रहे हैं। तो दोस्तों, इसके माध्यम से ये बताना बताया जा रहा है कि सौंदर्य में तो उसके कोई अंतर नहीं आया, लेकिन एक प्रभाव उसकी आंखों के नीचे अवश्य आया कि उसके आंखों के किनारे जो है वो काले पड़ गए हैं। तो इस श्लोक के माध्यम से हम बता रहे बताना चाहते हैं कि कितनी कठोर तपस्या पार्वती को करनी पड़ रही है अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए। तो इसमें कुछ शब्द हैं जिनके विषय में जानकारी अनिवार्य है। देखिए, पाणिनि ने हर शब्द की सिद्धि के लिए सूत्र दिए हैं और सूत्रों के माध्यम से ही होती है, लेकिन अगर हमें अर्थ ज्ञान करना है तो हम उन सूत्रों को अगर यदि अपने ध्यान में ना भी रखें तो केवल सामान्य रूप से भी हम उन शब्दों को अलग करके, पदों को अलग करके हम अर्थ तक पहुंच सकते हैं। तो इसीलिए मेरा मुख्य उद्देश्य ये है कि इसमें जो प्रयुक्त शब्द हैं वो कौन-कौन से हैं वो आपको बताना, बाकी व्याकरण संबंधी जानकारी आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो यहाँ जैसे एक शब्द है तप्तम। तो यहाँ अगर हम इसको अलग अलग कर लेते हैं तो हमें अर्थ बहुत अधिक जल्दी समझ में आ जाएगा, क्योंकि तथा शब्द हिंदी में प्रयुक्त होता है और अति तप्तम भी शब्द तप्त और अति तप्त शब्द जो है वो सामान्य रूप से सभी को विदित होता है। इसी प्रकार से सवितुर गभस्ति भी, तो यहाँ पे सवितुर सविता शब्द है जो सूर्य के लिए आता है, इसमें विभक्ति लगकर सवितुः बनता है और गभस्ति भी किरणों को कहते हैं। तो जब इसको हम संधि कर लेते हैं तो इसमें जो दो पद मिलकर सवितुर्गभस्ति भी बन जाता है। इसी प्रकार से कमल श्रियम, जैसा कि कमल की श्रियम शोभा, तो यहाँ कमल श्रियम कमलस्य श्रियम यहाँ पे समास किया गया है, जिसको हम अलग करेंगे तो हमें दोनों पद जो है आसानी से समझ में आ जाएंगे। इसी प्रकार दधौ जो है लिट लकार का प्रयोग है, जिसमें धातु तो धा है और जिसका भूतकाल में अर्थ है कि धारण किया, और कृतम भी क्री धातु से त प्रत्यय लगकर बना हुआ रूप है। इसके बाद हम चलते हैं श्लोक संख्या 22 में। इसमें बताया कि पार्वती जो है जंगल में रह रही है, अरण्य में रह रही है, तो वहाँ पर भोजन इत्यादि तो है नहीं, और पार्वती की तपस्या का एक भाग ये भी है कि उन्होंने भोजन इत्यादि की तरफ तो ध्यान देंगे तो तपस्या नहीं हो पाएगी। तो यहाँ पे पार्वती का जीवन निर्वाह कैसे हो रहा है ये हम प्रस्तुत श्लोक के माध्यम से आपको बताएंगे। तो श्लोक इस प्रकार से है। अयाचितोपस्थितम अम्बु केवलम रसात्मकमुडुपतिश्च रश्मयः बभूव तस्या किल पारणाविधिर पारणाविधिर न वृक्षवृत्ति व्यतिरिक्त साधना। तो यहाँ पे बताया कि अयाचितम अम्बु केवलम, अयाचित, अयाचित, याचित होता है मांगने पर, अयाचित मीन्स बिना मांगे, उपस्थितम उपस्थित हुआ, अम्बु मीन्स जल, केवलम केवल बिना मांगे उपस्थित हुआ जल, मतलब कि आपको कोई, आपको जल की इच्छा हो तो पानी देना, देने के लिए कोई आए, ऐसी व्यवस्था वहाँ पे नहीं हो सकती। तो बिना मांगे जल कहाँ से मिलता है? वर्षा का जल, वृष्टि जब होती है तो बिना मांगे जल। और दूसरा है उडुपतेश्च रसात्मकम उडुपतेश्च रश्मयः, और उडुपतेश्च, और जो उडुपते, उडुपति क्या बोलते हैं हम? चंद्रमा को बोलते हैं। तो चंद्रमा की रश्मयः, रश्मया मीन्स किरणें। आप जानते होंगे कि चंद्रमा जो है उसकी किरणें शीतल होती हैं, और जब बहुत अधिक तप्त होते हैं, गर्मी होती है, तो जब चंद्रमा की किरणें पड़ती हैं तो कुछ हमें शांति प्राप्त होती है उससे। तो यही बात कि बिना आ, मांगे केवल रसात्मकम जल, रस है, जल के अंदर रस होता है तो रस से युक्त जल, और अमृतमय जल भी कह सकते हैं, और उडुपतेश्च रश्मया और चंद्रमा की किरणें, तस्य पारणावधिर बभूव। पारणा विधि, पारणा क्या होता है कि वैसे पारणा हम इसका जो अर्थ लेते हैं वो नाश्ता लेते हैं, लेकिन पारणा होता है जब भी हम व्रत के बाद जब अपना व्रत खोलते हैं, कुछ भी खाते हैं, तो उस भोजन को हम पारणा कहते हैं। तो यहाँ पे जो रात भर हम भूखे रहते हैं तो इसलिए हम उसको नाश्ते के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ कहा कि उसका पारणा विधि, पारणा विधि मीन्स जो व्रत के बाद भोजन किया जाता है वही उसका भोजन बन गया। तो कौन भोजन बना? केवल मात्र जल जो कि वर्षा से प्राप्त हो रहा है, और दूसरा चंद्रमा की किरणें। इसमें रसात्मक जल कहा, तो यहाँ रसात्मक कहने का तात्पर्य यह है कि जो वर्षा का जल है वो एक नेचुरल, एक स्वाभाविक जल है, उसके अंदर अमृत भरा होता है, और यदि वो शरीर के अंदर चला जाए तो शरीर को स्फूर्ति और ऊर्जा स्वयं ही प्राप्त हो जाती है। तो इसलिए कहा कि रसात्मक जल, और इसी पर पार्वती जो है वो जीवित रह पा रही है। और इसमें कहा कि ना वृक्ष व्यतिरिक्त साधना, ये जो पारणा है, जो ये उनका व्रत खोलने का भोजन है, वो वृक्ष वृत्ति, जो वृक्षों की आजीविका है, उनसे व्यतिरिक्त भिन्न साधना ना, साधन वाला नहीं था। मतलब कहने का कि वृक्ष किस पर जीते हैं? वृक्ष जीते हैं एक तो वर्षा के जल पर और चंद्रमा की प्राप्त होने वाली किरणों पर वृक्ष जो है वो वृद्धि को प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार से पार्वती के व्रत को खोलने का भी या भोजन का कोई और साधन नहीं था, केवल मात्र जिस प्रकार से वृक्षों की आजीविका होती है, जीवन निर्वाह होता है, उसी पर पार्वती भी जीवित थी, उनका जीवन भी चल रहा था। अब यहाँ पे कुछ शब्द ऐसे हैं जैसे अयाचितोपस्थितम अम्बु, मतलब कि बिना अयाचित, मैंने अभी आपको बताया, तो बिना याचित मीन्स मांगे हुए उपस्थित हुआ अम्बु, अम्बु मीन्स जल। तो यहाँ पे जब हम समास करते हैं तो ये हमारे पास अयाचितोपस्थित, उपस्थितम अम्बु, ये समास और संधि करने पर प्राप्त हो जाता है। बभूव शब्द बहुत बार प्रयुक्त हो चुका है, जिसके विषय में मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि ये लिट लकार का प्रयोग है। और इसी प्रकार वृक्ष व्यतिरिक्त साधना, ये एक शब्द है जिसका अर्थ है वृक्षों से व्यतिरिक्त का अर्थ वृक्ष वृत्ति, वृक्षों की आजीविका, और उनसे व्यतिरिक्त मीन्स अलग साधन, कोई और साधन सामग्री जीने की ना होना, तो ये वृक्ष व्यतिरिक्त साधना प्रयोग है।
अब आपके सामने मैं श्लोक संख्या तेईस पर आती हूँ और बताया कि जो गर्मी की ऋतु है जब समाप्त होती है तो उसके बाद क्या होता है, वर्षा ऋतु का आगमन होता है। तो पार्वती की तपस्या के समय समय बीत गया, ग्रीष्म ऋतु समाप्त हुई तो वर्षा ऋतु का आगमन हुआ। तो यहाँ पे वर्षा ऋतु में पार्वती ने की तपस्या का वर्णन करते हुए श्लोक संख्या तेईस में बताया, निकाम तप्ता विविधेन वह्निना नभश्चरेणेन्धन संभृतेन सा तपात्यये वारिभिरुक्षिता नवैर भुवा सहोष्माणम अमुञ्चदूर्ध्वम। बहुत सुंदर ये वर्णन है। वर्षा ऋतु में अगर तपा हुआ शरीर कैसे जो प्रतिक्रिया करता है, जैसे उसका वर्णन है और उसकी तुलना पृथ्वी के साथ की है कि जब गर्मी के बाद पृथ्वी पर नवीन जल की बूंदें पड़ती हैं तो पृथ्वी की क्या स्थिति होती है, वैसी ही स्थिति पार्वती की भी है, जिसका चित्रण प्रस्तुत श्लोक में प्राप्त होता है। इसमें बताया कि विविधेन वह्निना, विविधेन वह्निना अनेक प्रकार की अग्नि से, आपको हमें बताया चार प्रकार की अग्नियां उसने अपने आसपास प्रज्वलित की थी। और दूसरा नभश्चरेण ईंधन समृतेन, और आकाश में चर रहने वाली ईंधन से वृद्धि को प्राप्त हुई अग्नि से सा निकाम तप्ता, बहुत अधिक तप्त हो चुकी थी। पूरा ग्रीष्म ऋतु के दो दो तीन महीने हैं उन्होंने वहां तपस्या की थी, तो उससे अत्यंत संतप्त हुई सा में उस पार्वती ने तप अत्यय, तप का अर्थ है यहाँ ग्रीष्म ऋतु, तो ग्रीष्म ऋतु के अत्यय, अत्यय होता है समाप्ति, तो ग्रीष्म ऋतु की समाप्ति पर नवई वारिभिरुक्षिता, नवई, नवई मीन्स नए, वारिभि मीन्स जल से, उक्षिता मीन्स सिंचित होकर, भुवा सह पृथ्वी, भुवा भू पृथ्वी को कहते हैं, भुवा मीन्स पृथ्वी के, सह मीन्स साथ, ऊर्ध्वगम ऊष्माणम अमुंचत, ऊर्ध्वगम, ऊर्ध्वगम मीन्स ऊपर जाने वाली, ऊष्मा मीन्स गर्मी को, भाप को, अमुंचत मीन्स छोड़ा। देखिए बहुत ही सुंदर इसके अंदर शब्द चित्र हैं, हमारे सामने वो पूरा दृश्य उपस्थित हो जाता है और हम सब अनुभव करते हैं कि जब एकदम ग्रीष्म ऋतु के बाद जब पहले नई नई वर्षा होती है तो किस प्रकार से उस वर्षा का जल जैसे पृथ्वी पर पड़ता है तो पृथ्वी से भाप उठती है और वो भाप ऊपर की ओर जाती है, तो उस समय भी वो सहन नहीं हो पाती है। जो एकदम नया जल जो है वो उस समय उस गर्मी को भी सहन नहीं किया जा सकता।
यही स्थिति पार्वती की भी है कि जब चारों प्रकार की, या कि हम कहें पांच प्रकार की अग्नि से संतप्त हुई पार्वती के शरीर पर जो वर्षा की पहली बूंदें पड़ी तो उनके शरीर से भी उसी प्रकार से ऊष्मा या भाप उठी जिस प्रकार से पृथ्वी से उठती है, और दोनों की जो वाष्प है वो ऊपर की ओर उठ गई। तो ये उनके वर्षा ऋतु में उनकी तपस्या का वर्णन हमने पढ़ा। और यहाँ पे हमने कुछ शब्द हैं जिनके विषय में मैं वैसे साथ-साथ आपको बताती जाती हूँ, लेकिन फिर भी कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनको अलग करके बताना आवश्यक हो जाता है। जैसे कि एक शब्द है नभश्चरेण ईंधन संभृतेन, तो अगर मैं इसको अलग कर देती हूँ तो आपको बहुत जल्दी अर्थ समझ में आ जाएगा, Sanskrit कठिन नहीं लगती है और कोई भी व्याकरण को ना जानने वाला व्यक्ति भी इसके अर्थ को जानकर समझ सकता है। जैसे नभश्चरेण, नभश्चरेण मैं अलग कर देती हूँ और ईंधन उसमें से मैं संधि विच्छेद करके आपके सामने रखती हूँ, तो नभश्चरेण और ईंधन संभृतेन दो शब्द हो जाते हैं। नभश्चर न आकाश में विचरण करने वाला, और ईंधन शब्द तो पता ही है आपको, ईंधन मीन्स जलाने की सामग्री और उससे समृद्ध मीन्स उससे भरे हुए। और नभसी आपको पता ही है, नभसी नभ, नभ आकाश को कहते हैं। तो इस प्रकार से इस शब्द का अर्थ आपको आसानी से समझ में आ जाता है संधि विच्छेद इत्यादि करने पर। इसी प्रकार तपात्यय अगर इकट्ठा शब्द आप पढ़ते हैं तो संभवतः जो Sanskrit बहुत अधिक नहीं जानते उनको कठिनाई हो सकती है, लेकिन अगर हम कहते हैं तप और अत्यय को अलग कर देते हैं तो तपात्यय, तप शब्द भी सबको पता है और अत्यय शब्द हिंदी का प्रयोग है। इसी प्रकार वारी भी और उक्षिता हम अलग कर देते हैं तो वारी जल का पर्यायवाची है, उक्षित होता है सींचना, सिंचित होना। और इसी प्रकार से सह उष्माणम मुंचदूर्ध्वगम, ये बहुत ही बड़ा शब्द है, लेकिन अगर हम इसको धीरे धीरे थोड़ा सा साहस के साथ सीखने की कोशिश करेंगे तो सह अलग हो जाता है। उष्माणम शब्द उष्मा के लिए आया है, अमुंचद अलग मुंच धातु छोड़ना अर्थ के लिए है, और ऊर्ध्वगम मीन्स ऊपर की ओर जाने वाली, और यहाँ सह है तो तृतीया विभक्ति का प्रयोग है। तो इस प्रकार से यदि हम शब्दों को अलग करके पढ़ते हैं तो हमें Sanskrit पढ़ने में और Sanskrit के अर्थ समझने में बहुत सुविधा होगी। अब हम आते हैं श्लोक 24। ये श्लोक बहुत ही कवित्वमय श्लोक है। इसमें वर्षा ऋतु में पार्वती तपस्या में बैठी है और वर्षा की बूंदें जब पार्वती के शरीर पर पड़ती हैं तो वो शरीर के भिन्न भिन्न भागों से टकराकर किस प्रकार से वो नीचे की ओर जाती हैं, इसका बहुत ही सुंदर वर्णन है और बहुत ही स्वाभाविक चित्रण किया गया है कालिदास के द्वारा। ये श्लोक आपके सामने है। स्थिताः क्षणं पक्ष्मसु ताड़िताधराः पयोधरोत्सेद निपात चूर्णिताः वलीषु तस्याः स्खलिता प्रपेदिरे चिरेण नाभिं प्रथमोद बिंदवः। पार्वती वर्षा ऋतु का समय है, बैठी हुई तपस्या कर रही हैं।
वर्षा की बूंदें पार्वती के ऊपर पड़ती हैं तो सर्वप्रथम जो बूंदें हैं वो पार्वती के सिर पर जब गिरती हैं तो सीता क्षणम पक्ष्मसु, क्षण भर के लिए पक्ष्मसु, पक्ष होता है पलकें, पलकों पर स्थित, स्थिता में रुकी हुई। तो देखिए आप, कल्पना है, ये कवि की कल्पना शक्ति है और कैसी बड़े सुंदर कल्पना है कि जब सिर पर बूंदें पड़ती हैं तो सिर पर उनका रुकने का कोई स्थान नहीं है, और सिर के बाद जो आता है हमारा पलकें आती हैं, तो वो पानी की बूंदें क्षण भर के लिए वहाँ पलकों पर रुकती हैं। तो ताड़िता धरा, उसके बाद अब और दूसरा भाग जहाँ जो पलकें टक, वो जो बूंदें हैं वो टकरा सकती हैं, वो क्या है, अधर, अधर ओष्ठ। देखिए ऊपरी होंठ भी नहीं, अधर, अधर मीन्स होता है कि जो नीचे वाला होंठ है, तो उन पर ताड़ित, ताड़ित मीन्स टकराई हुई, तो क्षण भर के लिए पलकों पर स्थित हुई, अधरा ताड़ित और अधरोष्ठ जो हमारा नीचे वाला होंठ होता है पार्वती के अधरोष्ठ पर ताड़ित, ताड़ित मीन्स टकराती हुई। उसके बाद देखिए पयोधर उत्सेध निपात चूर्णिता। देखिए उसके बाद हमारे शरीर का एक भाग वही होता है स्त्रियों का जो उसके स्तन का भाग होता है, तो पयोधर उत्सेध, तो जो पयोधर का जो अग्रभाग है उस पर निपात गिरने पर चूर्णिता, चूर्णिता वहां से गिर जब टकराती हैं तो वो जल की बूंदें टूट जाती हैं, और टूटने पर देखिए मानव जो शरीर है उसकी संरचना, जो एक स्त्रियों के शरीर है उसकी कितनी सुंदर संरचना का वर्णन किया कि जब वो स्तनों के भाग से टकरा कर टूटने पर जो जल की बूंदें हैं वो हमारे जो नाभि और हमारे जो वक्ष स्थल का जो बीच का भाग है उसके अंदर तीन जो वलियां होती हैं, लाइनें होती हैं, उनको वली बोलते हैं। तीन लाइनें प्रत्येक व्यक्ति के शरीर पर होती हैं। अगर उसका शरीर जो है वो अच्छा सुडौल हो तो वो उन स्तनों से जब टकरा कर चूर्णित होकर नीचे गिरती हैं जल की बूंदें, तो वह उन तीन जो नाभि से ऊपर जो तीन वलियां, तीन पंक्तियां, लाइनें होती हैं, उन पर क्या करती हैं, वलीषु तस्या स्खलिता, उसकी उन तीन जो पंक्तियां उन पर गिरती हैं। और उसके बाद चिरेण, चिरेण में जल्दी ही क्या करती हैं, नाभिम प्रपेदिरे, नाभि के अंदर प्रवेश कर जाती हैं। तो मतलब नाभि का भाग हमारा थोड़ा गहरा होता है तो वो जल की बूंदें वहाँ प्रविष्ट हो जाती हैं। तो ये बड़ा ही सुंदर स्वाभाविक चित्रण किया है कि जल की बूंदें किस प्रकार से पार्वती के शरीर के ऊपरी भाग से होती हुई किस प्रकार के उसके शरीर से टकराकर वो नीचे नाभि में प्रवेश कर जाती हैं। तो यहाँ पे कवि के चित्रण है। आज भी हम बहुत सारी कविताएं इसी पर पढ़ते हैं, जैसे वर्षा ऋतु के आने पर जो जिंदगी भर नहीं भूलेगी वो बरसात की रात, तो उसमें उन्होंने जो नायिका का चित्रण किया है वो कालिदास का ही चित्रण उससे कहीं भी पीछे नहीं है, उससे बहुत अधिक सुंदर चित्रण है।
अब यहाँ पे कुछ शब्द हैं जैसे ताड़ित आधरा, जब तक हम इसको अलग नहीं करेंगे आपको अर्थ नहीं समझ आएगा। ताड़ित, अब ताड़ित प्रताड़ित ये शब्द हम हिंदी में बहुत पढ़ते हैं। ताड़ित मीन्स टकराना, उससे लग जाना, तो ताड़ित मीन्स टकरा कर, पीड़ित होकर। अधरा, अधर शब्द सबको पता है, तो ताड़ित और अधर दो अलग शब्द हैं, इनमें संधि करने पर ये ताड़ित आधरा बन जाता है। इसी प्रकार से इसमें शब्द हैं पयोधरोत्सेद निपात चूर्णिता। ये Sanskrit कम जानने वालों को तो लगेगा अरे क्या इसमें हम कैसे कैसे शब्दों को अलग करें या कौन कौन से शब्द हैं। तो इसमें पयोधर अलग हो जाता है हमारे पास। पयोधर सबको हिंदी में अर्थ पता है। उत्सेद, हाँ उत्सेद हो जाता है कि पयोधर का जो किनारा है, और उसके बाद निपात, सब सबको पता है निपात मीन्स गिरना, और चूर्णित टूट जाना। तो इस प्रकार हमने इसका अर्थ देखा। और प्रपेदिरे लिट लकार का प्रयोग है, भूतकाल के लिए प्रयुक्त है, क्रिया है। और प्रथमोद बिंदवा, तो यहाँ पे प्रथमोद बिंदवा जो शब्द है इसमें प्रथम अलग करेंगे। उद, उद जल को कहते हैं, उदक उद को, और बिंदवा बूंदों को कहते हैं। इसी प्रकार से जो है ये हो गया आपका। उसके बाद इसमें इतने ही शब्द हैं जिनकी हमें जानकारी अगर हो जाती है तो हम किसी भी पद्य को इस प्रकार से आसानी से सिद्ध कर सकते हैं, उनका अर्थ प्राप्त कर सकते हैं, उनका भाव भी समझ सकते हैं। अब हमारे पास आया है कि पार्वती वहाँ पे अकेली है। अभी इससे पहले हमने थोड़ा सा जब वर्णन पढ़ा था तो हमारे हमने देखा था कि पार्वती जो है उसके साथ कुछ सखियां भी थी जिनके सामने उन्होंने जो मृगियां हैं उनके साथ अपने नेत्रों की तुलना की। लेकिन अब ये दिखाने के लिए कि पार्वती की जो तपस्या है वो और भी कठोर हो गई है, अब उसके आसपास उसके साथ कोई नहीं है जिनके साथ वो कभी बातचीत भी कर सके। तो यहाँ पे उसी के संदर्भ में यहाँ पे ये पद्य है। तो क्या है? शिलायाम तामनिकेत वासिनी निरंतरास्वंतरवात वृष्टिषु व्यलोकयनुन्मिषैस्तड़िन्मयी महातपसा तपः साक्ष्य इव स्थिताः क्षपाः। तो यहाँ पे बताया कि शिलायाम, शिलायाम मीन्स चट्टान जिसको बोलते हैं, शिलायाम मीन्स शिला पर, अनिकेत वासिनी, अनिकेत वासिनी, अनिकेत मीन्स होता है, निकेत होता है घर, और अनिकेत मीन्स बिना घर के, वासिनी मीन्स रहने वाली, शिला पर बिना घर के रहने वाली कौन? ताम, तामिस उस पार्वती को, निरंतरासु अंतर्वात वृष्टिषु, निरंतरासु, निरंतरासु मीन्स लगातार, अंतर्वात वृष्टिषु, अंतर्वात, अंतर्वात मीन्स जिनके अंदर वायु भरी हुई है, ऐसी वृष्टि, ऐसी वर्षा ऋतु में, जिनके अंदर पानी भरा हवा भरी हुई है, वायु भरी हुई है, ऐसी वर्षा ऋतु में क्षपा क्षपा मीन्स रात्रि, रात्रियों ने उन्मिषही तड़ितमयी, उन्मिषही उन्मिषही होता है जो है तड़ितमयी, पहले तड़ितमय को जानना जरूरी है। तड़ितमय होता है बिजली, तो बिजली से युक्त उन्मिषही मीन्स आंखों को खोलकर, बिजली युक्त आंखों को खोलकर महा व्यलोकयन, व्यलोकयन मीन्स देखते हुए, महातपा साक्ष्य इव स्थिता, महान तपस्या के साक्ष्य, साक्ष्य मीन्स होता है गवाह के रूप में स्थिता मीन्स रात्रियां, रात्रियों ने उसको स्थिता में स्थित होकर क्षपा मीन्स रात्रियों ने पार्वती को देखा। देखिए ये बहुत ही ऐसा चित्रण है जिसमें ये बताया कि रात के समय पार्वती जो तपस्या में लीन है, तपस्या कर रही हैं, उस रात्रि में जो वर्षा ऋतु की रात है उसमें घर नहीं है उनके पास, वो शिला पर ही बैठती हैं, शिला पर ही सोती हैं, और जब ठंडी हवाएं चलती हैं जिनके अंदर हवा भरी हुई है और बारिश हो रही है, उसमें भी पार्वती बिना अडिग होकर, बिना किसी प्रकार से विचलित हुए वहाँ पर तपस्या कर रही है। और रात को जब बिजली चमकती है और बिजली जब बंद होती है तो अंधकार होता है, लेकिन बिजली जब खुलती है तो एकदम से सब चीज़ें प्रकाशित हो जाती हैं। तो कवि ये कह रहा है कि मानो ऐसी जो रात्रियां हैं वो उन रात्रियों ने पार्वती को उस बिजली की चमक से, आँखों, चमक रूपी आंखों से उसको तप की साक्षी के रूप में देखा है। अर्थात कोई नहीं जानता पार्वती तपस्या कर रही हैं, लेकिन ये रात्रियां जिनको पार्वती यहाँ पे बिता रही हैं वो मानो पार्वती की तपस्या की साक्षी हैं। ये इस श्लोक के माध्यम से कवि बताना चाहते हैं। तो यहाँ पे पार, पार्वती की जो घोर तपस्या है उसके विषय में बताया गया। और ये कुछ शब्द हैं जो मैं बताती हूँ आपके सामने। ये एक शब्द जो कि थोड़ा कठिन है आपके लिए, निरंतरास्वंतर वात वृष्टिषु। अब निरंतरासु, अंतर और वात वृष्टिषु, इसको हम अलग करेंगे तो हमारे सामने अर्थ स्वयं आ जाएगा। और बाकी जो है एक शब्द और है व्यलोकयन उन्मिषयी तड़ितमयी। तो यहाँ व्यलोकयन देखने के अर्थ में है, उन्मिषयी होता है पलक आंखें खोलना, और तड़ितमय तड़ित बिजली को कहते हैं, तो बिजली रूपी आंखों से खोलकर देखना, ये इसका अर्थ हमारे सामने स्पष्ट हो जाता है।
अब मैं आपके सामने श्लोक संख्या 26 प्रस्तुत करती हूँ। और अभी इससे पहले हमने पढ़ा कि वर्षा ऋतु में पार्वती ने किस प्रकार से तपस्या की। अब आपके सामने मैं शरद ऋतु जो है, जो वर्षा के बाद जो शीत ऋतु, जो सर्दी का मौसम आता है, तब भी पार्वती तपस्या में लीन है और उस तपस्या का वर्णन मैं आपके सामने करने जा रही हूँ। श्लोक संख्या 26 है, वह है निनाय सात्यंत हिमोत्किरानिलाह सहस्य रात्रि रात्रि रुदवास तत्परा परस्परा क्रंदिनी चक्रवाकयोः पुरो वियुक्ते मिथुने कृपावती। तो अब जो सर्दी का मौसम है, सर्दी की रात्रियां हैं, उनको पार्वती ने किस प्रकार से तपस्या करते हुए बिताया, इस विषय में बताया जा रहा है कि सा सा मीन्स पार्वती, उसने, वास्तविक अर्थ जो है इसका शाब्दिक अर्थ है सा मतलब उसने, और यहाँ उसने अर्थात पार्वती ने अत्यंत हिमोत्किरा निलाह सहस्य, सहस्य मीन्स जो सर्दी की ऋतु, शीत ऋतु की रात्रि, रात्रियों को, और वो रात्रियां कैसी, अत्यंत हिमोत्किरा नीला, अत्यंत हिम कण, हिम उत्किर, हिमोत्किर मीन्स हिम मीन्स होता है बर्फ, बर्फ के कणों से युक्त अनिला मीन्स वायु वाली, रात्रि मीन्स रात्रियों को उद्वास तत्परा, उद्वास तत्परा जल में रहकर निनाय मीन्स बिताई। किस ऋतु में? सर्दी के ऋतु में, जो शीत ऋतु में सा मीन्स उसने अत्यंत हिमोत्किरा नीला, अत्यंत हिम के कणों से युक्त, हिम के कणों से युक्त वायु वाली रात्रि मीन्स रात्रियों को उद्वास तत्परा, जल में रहने के लिए तत्पर होकर निनाय मीन्स बिताई। तो यहाँ पे देखिए इन दो पंक्तियों के बाद अब ये अगली जो दो पंक्तियां हैं वो पार्वती के जल में रहने पर, जल में कैसा वातावरण था उसके विषय में बताया कि चक्रवाकयो हो, चक्रवाकयो, चक्रवाकयो हो यहाँ दो के लिए प्रयुक्त हुआ है, चकवा और चकवी। तो चकवा और चकवी के परस्पर आक्रंदिनी, एक परस्पर एक दूसरे के लिए आक्रंद, आक्रंद मीन्स रोते हुए, चिल्लाते हुए, मिथुने, मिथुने मीन्स जोड़े पर, कैसे वियुक्ते, वियुक्ते मीन्स अलग होते हुए, अलग होते हुए मिथुने मीन्स युगल पर, जोड़े पर, कृपावती कृपा करते हुए निनाय मीन्स बिताई। तो पार्वती जो है उसके लिए बताया कि पार्वती ने जो सर्द सर्दी का मौसम है उसको जल में रहकर, जल में खड़े होकर तपस्या करने करके बिताने का निर्णय लिया। देखिए सर्दी की ऋतु में जल में खड़े होकर तपस्या करना ये तो अत्यंत दुर जो है दुष्कर कार्य है, मैं कह सकती हूँ कि असंभव कार्य है। लेकिन पार्वती के दृढ़ निश्चय के आगे कुछ भी असंभव नहीं था, इसलिए उसने वो सर्दी का मौसम जिसमें कि रात के समय बर्फ की वर्षा होती है, जल के अंदर क्या है कि हवा भी है और उसके बाद ऐसी हवा जिसके अंदर हिम के कण हैं, अर्थात बर्फीली हवाएं जिनमें चल रही हैं, ऐसी रात्रियों में वो जल के अंदर रहकर उन रात्रियों को बिता रही है। तो वहाँ पर देखिए यहाँ कालिदास ने एक बहुत ही जो है सुंदर चित्रण किया कि रात के समय वहाँ पर पार्वती जल के अंदर तपस्या कर रही है और ये प्रसिद्ध है कि एक पक्षी है जो चकवा और चकवी, इनका प्रेम जो है वो बहुत ही प्रसिद्ध है कि ये परस्पर बहुत प्रेम करते हैं और दिन के समय ये साथ रहते हैं और पानी में रहते हैं और रात्रि के समय ये दोनों अलग हो जाते हैं, इनको अलग होना पड़ता है। तो रात में पार्वती जल में रह के तपस्या कर रही है और उसके सामने ये दृश्य आ जाता है कि चकवा और चकवी का जो युगल है, जोड़ा है, वो आपस में एक दूसरे से बिछुड़ रहे हैं रात के समय। और जब वो एक दूसरे से अलग होते हैं तो वो एक दूसरे के लिए रोते हैं, विलाप करते हैं, चीत्कार करते हैं और पार्वती को उन पर बहुत ही दया आती है और उन पर कृपा करती हुई हर रोज़ ये दृश्य पार्वती देखती है और उसके मन में उनके प्रति बहुत दया आती है और उस दृश्य को देखते देखते पार्वती ने अपनी सर्दी की जो ऋतु है उसको भी तपस्या करते हुए बिता दिया। तो यहाँ देखिए, हम आपको ये बताना चाहेंगे कि कालिदास ने यहाँ पर चकवा और चकवी का जो दृश्य है उसकी अवधारणा के पीछे क्या कारण है, क्यों कालिदास ने यहाँ पे ये बताया कि कालिदास जो पार्वती है उसने चकवा और चकवी को बिछुड़ते हुए देखा। तो मतलब कहने का ये है कि चकवा और चकवी बिछुड़ते हैं लेकिन उनका पुनर्मिलन भी होता है। तो मतलब जो है कि पार्वती को ये बताना चाहते हैं कि सुख के बाद दुख और दुख के बाद सुख अवश्य आता है, ताकि पार्वती को ये और उत्साह मिल सके कि जो मैं तपस्या कर रही हूँ उसका फल मुझे, इस कष्ट का फल अवश्य ही प्राप्त होगा। तो ये इस पद्य में जो कालिदास कुछ भी लिखते हैं या कुछ भी वर्णन करते हैं उसका अवश्य कोई ना कोई विशेष अर्थ होता है और इसीलिए कह सकते हैं कि कालिदास जो हैं वो सार्वभौमिक और सर्वप्रसिद्ध कवि हैं। इसमें कुछ शब्द जिनके बारे में मैं बताना चाहूँगी। निनाय कालिदास के लिए उन्होंने लिट लकार का बहुधा प्रयोग किया है, यहाँ भी नी धातु है और कालिदास ने इसको लिट लकार में इसलिए प्रयुक्त करते हैं कि ये बहुत ही भूतकाल की बात है, ये किसी ने देखा नहीं है, तो इसलिए परोक्ष भूत में लिट लकार का प्रयोग होता है। इसी प्रकार एक पद है सात्यंत हिमोत्किरा नीला। अगर हम इकट्ठा पढ़ते हैं तो अर्थ नहीं आएगा, लेकिन अगर हम अलग करते हैं तो सा अलग हो जाता है, अत्यंत शब्द का अर्थ सबको आता है, हिम आता है और उत्किर कण को कहते हैं हिम, और अनिला अनिल शब्द सबको पता है। इसी प्रकार से रात्रि रुदवास तत्परा, तो रात्रि अलग करते हैं, उद्वास, उद्वास वास जल रहना और उदमिस जल में रहना, तत्परा मीन्स तैयार। उसके बाद आपके सामने शब्द आ जाता है चक्रवाकयो, तो चक्रवाकयो जो शब्द है ये यहाँ पे चकवा और चकवी दोनों के लिए प्रयुक्त हुआ है। जो समास में द्वंद्व समास जो है वो उसमें अगर युगल के लिए प्रयुक्त करते हैं तो वो दोनों में से एक का प्रयोग करते हैं और वो दोनों अर्थों को प्रदान करता है। तो यहाँ भी द्विवचन का प्रयोग ये बताता है कि यहाँ पर चकवा और चकवी दोनों के लिए चक्रवाकयो शब्द का प्रयोग हुआ है। अब आपके सामने श्लोक संख्या 27 प्रस्तुत करती हूँ। इसमें बताया गया है कि पार्वती जब जल में तपस्या कर रही है तो ये तो सभी जानते हैं, ऋतुओं के विषय में सभी को जानकारी है कि जब बहुत अधिक बर्फ़ पड़ती है, हिमपात होता है, तो जो कमल होते हैं जल के अंदर वो नष्ट हो जाते हैं उस हिम के कारण, और पार्वती भी उसी जल में बैठकर तपस्या कर रही है। तो यहाँ बहुत ही सुंदर वर्णन किया है कालिदास ने कि पानी के अंदर कमल की कमी ना हो, क्योंकि कमल समाप्त हो चुके हैं, तो पार्वती के माध्यम से पानी के अंदर जो कमलों की कमी है वो किस प्रकार से दूर हो रही है, ये बहुत सुंदर चित्रण आपके सामने प्रस्तुत है। मुखेन सा पद्म सुगंधिना निशि प्रवेपमानाधर पत्र शोभिना तुषार वृष्टि क्षत पद्म संपदाम सरोज संधानम विवा करोद अपाम। तो यहाँ पे देखिए कहा कि सा, सा मीन्स उसने, अर्थात पार्वती ने, निशी रात्रि के समय, निशा रात्रि को कहते हैं, निशी रात्रि के समय, प्रवेपमानाधर पत्र शोभिना, प्रवेपमान, प्रवेपमान मीन्स कांपते हुए, कांपते हुए अधर, अधर मीन्स होंठ, तो कांपते हुए होंठ रूपी पत्र शोभिना, पत्तों की शोभा वाले, पद्म सुगंधिना, कमल जैसी सुगंध वाले, मुखेन मुख से। तो सा मीन्स पार्वती ने, उसने रात्रि में, निशी मीन्स रात के समय, कांपते हुए अधर रूपी पत्तों की शोभा वाले और कमल की सुगंध से युक्त, मुखेन मीन्स मुख से, तुषार वृष्टि क्षत पद्म संपदाम सरोज संधानमिव अकरोत अपदाम अपाम। तो तुषार, तुषार होता है हिमपात, तो हिमपात, हिम की वृष्टि, वृष्टि मीन्स वर्षा से, क्षत मीन्स नष्ट हुए, पद्म संपदा कमल रूपी संपदा वाले, अपाम मीन्स जल के लिए, इव मानो सरोज संधानम अकरोत, कमल के साथ संबंध स्थापित कर दिया। सरोज कमल को कहते हैं, संधान मीन्स संबंध, तो कमल के साथ संबंध अकरोत मीन्स बना दिया, इव मानो किसके लिए, अपाम, अपाम मीन्स जल का, जल का संबंध स्थापित कर दिया। तो देखिए मित्रों, यहाँ पे यदि हम कहते हैं कि पार्वती पानी के अंदर कमल का काम कर रही है, पानी की शोभा कमल के रूप में बढ़ा रही है, तो कमल के जो गुण हैं उनको भी हमें पार्वती के अंदर देखना पड़ेगा। तो उसी को कालिदास ने बताया कि कालिदास के मुख के विषय में बताया कि उसका मुख कैसा था। देखिए उसके मुख में कमल की सुगंध है, जो कमल में सुगंध आती है वो उसके वो उसके मुख से आ रही है। दूसरा प्रवेपमान, देखिए सर्दी है, बर्फ गिर रही है, तो पार्वती के होंठ रात के समय कप कपा रहे हैं और वो होंठ कांपते हुए ऐसे लग रहे हैं जैसे कि कमल के पत्ते हों जो कि हिल रहे हैं। तो वो कांपते हुए होंठ पार्वती के वो कमल के पत्तों का काम कर रहे हैं। और इस प्रकार से और पार्वती का जो मुखमंडल है वो कमल के समान प्रतीत हो रहा है। तो कवि ये कह रहे हैं कि मानो ऐसा लग रहा है कि जो तुषार की वर्षा से, जो हिमपात से जो कमल समस्त नष्ट हो चुके हैं पानी के अंदर, पार्वती वहाँ पे उन कमलों की कमी को दूर कर रही है और कोई नहीं कह सकता कि पानी के अंदर इस समय कमल नहीं है। उस पानी का संबंध कमल के साथ पार्वती ने बना दिया, अर्थात यहाँ पे वास्तव में पार्वती की जो तुलना है यहाँ कमलों से की गई है। उनके मुख सुगंध सुगंध से युक्त मुख है, उनके अधर जो हैं उसी तरह से पत्ते के समान है, नवीन पत्ता जिस तरह कोमल होता है वैसे ही उनके अधर हैं। और इस कारण से पार्वती यहाँ जल के अंदर कमलों की शोभा को समाप्त नहीं होने दे रही हैं। यहाँ पे एक पद जिसके विषय में मैं बताना चाहूँगी। देखिए सभी पदों का मैंने सामान्य रूप से जो है आपके सामने ये लिखा हुआ है वो आप पढ़ सकते हैं, लेकिन कुछ विशेष ऐसे पद होते हैं जो कि मैं स्वयं बताना चाहती हूँ। उसमें जैसे प्रवेप मान आधर पत्र शोभिना, इसमें बहुत सारे पद हैं जिनको अलग करके बताने में आपको आसानी हो जाती है समझने में। जैसे प्रवेप मान आधर, तो प्रवेप मान अगर मैं अलग कर देती हूँ और अधर अलग कर देती हूँ और पत्र और शोभिना, तो अर्थ आ जाएगा आपको समझ में। इसी प्रकार से सरोज संधान में वा करोदापाम, तो इस पद को जब हम अलग करते हैं तो सरोज संधान, सरोज और संधान और इव और अकरोत और अपाम, ये सारे पद अलग होने पर विशेष नियम लगते हैं संधि के, समास के, जिनका मैंने यहाँ पे आपके सामने लिखा है। उनके द्वारा जब ये पद बन जाते हैं तो ये समस्त पद बनता है, लेकिन अलग करके उनका अर्थ में शीघ्रता से आ जाता है। अब हमारे पास ये आया कि इससे पहले हमने बताया कि पार्वती जो है वो अपना जो भोजन है उसका, वो के उनकी जो आजीविका, उनकी जो रहना है, जीवन निर्वाह है, वो किस तरह से उन वृक्षों के समान है। ये पहले भी आ चुका है कि उनकी जो वृत्ति है वो वृक्ष से अलग नहीं थी। जो वृक्ष खा पी रहे थे, जो वृक्षों को मिल रहा था, तो जंगल में जो प्राप्त होता उस पर जीवित थी। तो यहाँ पे आगे पार्वती की तप की पराकाष्ठा जो है बताई जा रही है कि अब उन्होंने अपनी तपस्या को और भी कठिन कर दिया। और वो कैसे किया, देखिए आपके सामने पद्य 28 प्रस्तुत है, जिसमें ये बताया गया, स्वयं विशीर्ण द्रुम पर्ण वृत्तिता पराहि काष्ठा तपसस्तया पुनः तदाप्यपाकीर्णमतः प्रियं वदाम वदन्त्यपर्णेति च ताम पुराविदः। स्वयं विशीर्ण, स्वयं विशीर्ण मीन्स गिरे हुए, स्वयं मीन्स अपने आप, स्वयं विशीर्ण स्वयं गिरे हुए द्रुम, द्रुम कहते वृक्ष, वृक्षों के पर्ण मीन्स पत्तों पर, वृत्तिता मीन्स जीवन निर्वाह करना, स्वयं गिरे हुए वृक्षों पर, वृक्षों के पत्तों पर वृत्तिता मीन्स जीवन निर्वाह करना। यह तपसा परा ही काष्ठा, ये तप की पराकाष्ठा है। ये पराकाष्ठा मीन्स ये तप की अंतिम सीमा है, इससे अधिक कोई तप नहीं कर सकता कि जो वृक्षों से गिरे हुए पत्ते हैं उनको खाकर जीवन निर्वाह करना, तो ये तप की पराकाष्ठा है। पुनः फिर तया मीन्स, तया मीन्स उसने अर्थात पार्वती ने, तदपि अपाकीर्णम उसको भी त्याग दिया। मतलब जो वृक्ष के पत्ते खाकर वो जीवन निर्वाह कर रही थी, पार्वती ने उनको भी त्याग दिया। तो इसलिए अतः, अतः मीन्स इसलिए, ताम, ताम मीन्स उसको, पुराविदा पुराणवेत्ता जो है क्या करते हैं, उस प्रियम वदाम उस प्रिय बोलने वाली को पुराविदा पुराणवेत्ता अपर्णा इति च वदन्ति, अपर्णा ऐसा भी वदंती मीन्स कहते हैं। देखिए मित्रों, पार्वती के बहुत सारे जो नाम हैं उनमें से पार्वती का एक नाम अपर्णा भी है। तो मुझे लगता है कि ये अपर्णा नाम बहुत लोग अपनी बालिकाओं का रखते हैं, लेकिन संभवतः उसका कारण शायद सबको नहीं पता हो। तो इस पद्य के माध्यम से हमें ये जानकारी प्राप्त हो रही है कि अपर्णा पार्वती का नाम कैसे है। तो पार्वती ने जब तपस्या की तो पहले पत्तों पर जीवन निर्वाह करती थी, लेकिन बाद में पार्वती ने पर्ण को भी खाना छोड़ दिया। अपर्णा, जो पर्ण पर जीवन निर्वाह करे वो पर्णा, और अपर्णा जो पत्तों पर भी जीवन निर्वाह करना जिसने छोड़ दिया उसको हम कहेंगे अपर्णा। तो पार्वती का एक और नाम जो है वो हमारे शास्त्रों में, पुराणों में ये भी दिया गया है अपर्णा, और उसका जो सार्थकता है वो यहाँ हमें इस पद्य में प्राप्त होती है। तो कहने का तात्पर्य है कि पार्वती ने अब अपनी तपस्या और भी कठोर कर दी। तो इसके माध्यम से हम ये भी आपको बताना चाहते हैं कि जब लगता है कि हमें फल प्राप्ति नहीं हो रही है, अपने लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो रही है, तो मैं ये कहना चाहूँगी कि अपने जो परिश्रम है, अपना श्रम, उसको और भी अधिक कर देना चाहिए, ताकि जो है वो जो अपने आप हमें उसका फल प्राप्त हो सके। तो यहाँ पे एक जो हमारे पास कुछ पद हैं जिनके विषय में मैं जानकारी देती हूँ आपको। जैसे ये एक है तदप्य तदप्यपाकीर्णम अतः, तो यहाँ पे तद अपि और उसके बाद अपाकीर्णम और अतः, तो ये पद मिलकर ये बनता है समस्त पद। इसी प्रकार से वदंत्यपर्णेति, वदंत्यपर्णेति, इसमें वदंती को अलग करेंगे और अपर्णा और इति को जब हम अलग करते हैं तो हमारा ये पद बन जाता है। इसी प्रकार से हमारे सामने श्लोक संख्या उनतीस आ जाता है। तो अब यहाँ पे पार्वती की तपस्या जो है उसका जो जो तुलना है अगर हम करें किसी कठोर तप करने वालों से, तो हम कह सकते हैं कि पार्वती की तपस्या उनसे भी अधिक कठोर है। तो इसी का वर्णन किया उन्होंने इस तपस्या का कि मृणालिका पेलवम एवं आदिभिर्व्रतैः स्वमंगम ग्लपयन्त्यहर्निशं तपः शरीरैः कठिनैरुपार्जितं तपस्विनां दूरमधश्चकार सा। अब क्या किया है पार्वती ने, मृणालिका पेलवम एवं आदि भी व्रतई, एवं आदि भी व्रतई, इस प्रकार के जो व्रत हैं, जो नियम है पार्वती ने किए हैं, उनसे मृणालिका, मृणालिका होता है कमल की डंडी, तो कमल की नाल के समान जो पेलवम, पेलम इस कोमल, स्वम अंगम ग्लपयंती अहर्निशम, अपने अंगों को दिन रात ग्लपयंती, ग्लपयंती मीन्स गलाती हुई, मतलब अगर आप गर्मी सर्दी वर्षा में वहीं बैठे हुए तपस्या करें हो तो अपने शरीर के अंगों की क्या स्थिति होगी ये हम सभी अनुभव कर सकते हैं। और उन अंगों को गलाती हुई और कठिनई उपार्जितम तपः शरीरई, कठिनई, कठिनई मीन्स कठिन शरीर वालों के द्वारा उपार्जितम, उपार्जितम मीन्स अर्जित किए गए, इकट्ठे किए गए, तपस्वी नाम तपः, तपस्वियों के तप को दूरम अधश्चकार, पार्वती ने बिल्कुल नीचा दिखा दिया, छोटा कर दिया, छोटा बना दिया। तो यहाँ देखिए तपस्वी तपस्या करते हैं, उनका शरीर तप कर कर के कठोर हो जाता है, वो ये तपस्या करते हैं। लेकिन पार्वती कमल की नाल के समान कोमल है और उसने अपने शरीर को गर्मी सर्दी वर्षा में इस प्रकार से तपाकर जो तपस्या की है, उसने तपस्वियों की तपस्या को भी छोटा बना दिया, उसके सामने वो छोटे बन गए हैं।
जी कांता जी, यहाँ पे आपको रोकना चाहेंगे, कॉलर हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर जुड़ चुके हैं, तो इनसे इनका प्रश्न पूछ लेते हैं।
जी।
हेलो, हेलो, हेलो।
हेलो मैम।
जी जी नमस्कार, अपना नाम बताएं, अपना प्रश्न पूछें।
जी मेरा नाम पवन है मैं वाराणसी से कॉल कर रहा हूँ।
जी पवन, अपना प्रश्न पूछें आप।
हाँ मैम, मैं, मैं कुमा, Kumarsambhavam के व्याकरण रचना के बारे में जानना चाहता हूँ।
एक बार अपना सवाल दोबारा से दोहरा दें और थोड़ा सा तेज बोलें। जी हेलो पवन, क्या आप अपना हाँ जी, अपना सवाल एक बार दोबारा से आप अगर रिपीट कर देंगे।
हेलो। हाँ मैं Kumarsambhavam के व्याकरण रचना के बारे में जानना चाहता हूँ।
Kumarsambhavam की व्याख्यान और रचना के बारे में जानना चाहते हैं।
Kumarsambhavam की रचना के बारे में, मतलब क्या कुमार संभव शब्द कैसे बना?
जी। जी, शायद इनका तात्पर्य यही है कि ये जानना चाहते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा। कुमार संभवम महाकाव्य है, कालिदास के द्वारा रचा गया है। और कुमारस्य संभवम यस्मिन काव्ये तत्काव्यम कुमार संभवम, ये जिसमें वह काव्य जिसमें कुमार के संभव के विषय में बताया, उस विषय को अधिकृत करके जो लिखा गया काव्य है वो कुमार संभव काव्य है। तो यहाँ कुमार का अर्थ है कुमार कार्तिकेय। इसकी मैंने पहले भी चर्चा की थी कि कुमार कार्तिकेय जो है उसका शिव और पार्वती से जन्म अनिवार्य था, इसीलिए देवताओं ने शिव और पार्वती के मिलन कराने के लिए उनको पार्वती को तपस्या के लिए प्रेरित किया, ताकि पार्वती और शिव के मिलन से जो कुमार कार्तिकेय उत्पन्न हो वो तारक नामक असुर का वध कर सके।
जी, हम उम्मीद करते हैं कि पवन को अपने सवाल का जवाब ज़रूर मिला होगा। मित्र यूं ही कॉल करते रहें और अपनी जिज्ञासाओं की तृप्ति आप इन लेक्चर्स के माध्यम से करें, इस बात की हम कामना करते हैं। जी कांता जी, हमारे पास लगभग छः मिनट बाकी हैं, हम चाहेंगे कि जो बाकी के श्लोक हैं वो आप इन्हें पूर्ण करें आज।
हाँ। देखिए, पार्वती की तपस्या का तो वर्णन हो चुका। पार्वती ने तो अपने शरीर को पूर्ण रूप से जो है उस योग्य बना लिया कि अब उनकी तपस्या में और ऐसा कुछ नहीं शेष रहा जो कि कोई और कर सके। तो उसके बाद परिणाम तो आना ही था। तो श्लोक संख्या 30 में बताया कि किस प्रकार से पार्वती की उस तपस्या से शिव प्रसन्न हो गए और वहाँ पार्वती के सामने उपस्थित हो गए। तो यहाँ पे देखिए, अथा अथाजिना षाड़धरः प्रगल्भ वाग ज्वलन इव ब्रह्ममयेन तेजसा विवेश कश्चित जटिलस तपोवनम शरीरबद्धा प्रथमाश्रमो यथा। तो यहाँ पे जिस प्रयोजन के लिए पार्वती, जिस उद्देश्य के लिए पार्वती तपस्या कर रही थी, वो उद्देश्य पूरा हो गया। तो अथ मीन्स उसके बाद, अजिन आषाढ़ धरा, अजिन मृग चर्म और आषाढ़ होता है पलाश का दंड, डंडा, धरा मीन्स हाथ में लिए हुए, प्रगल्भ वाग, प्रगल्भ वाग मीन्स चतुर्वाणी वाले, बोलने वाले, और ब्रह्ममयन तेजसा ज्वलन एव, ब्रह्मयुक्त तेज से ज्वलते हुए, मतलब तेज, तेजस्वी, ब्रह्ममय तेज से जलते हुए, कश्चित जटिलः, कोई, कश्चित मीन्स कोई, जटिला मीन्स जटाधारी, तपोवनम विवेश, उस तपोवन में प्रवेश किए, उस तपोवन में आए। शरीर बद्धा प्रथमाश्रमो यथा, शरीर बद्धा शरीरधारी प्रथम आश्रम के समान। यहाँ पे देखिए बहुत ही वैसे सरल शब्दों में बताया कालिदास ने, और यहाँ पे शिवजी पार्वती के सामने आकर तपोवन में किस प्रकार से प्रवेश किया उन्होंने, वो अपना रूप धारण करके नहीं आए, क्योंकि अभी भी कुछ तप, उनकी परीक्षा लेना बाकी है कि पूर्ण रूप से वो परखना चाहते हैं पार्वती को, इसलिए जो उन्होंने वेश धारण किया उसके विषय में बताया कि उन्होंने मृग चर्म धारण की अपने शरीर पर और हाथ में दंड लिया, और उसके बाद बोलना तो उनका वाक चातुर्य तो शिव के अंदर था ही, जो कुमार संभव में जो तीस श्लोक के बाद उनके वाक चातुर्य हमें पता चलती है। तो इस प्रकार प्रगल्भ वाक वाले और उनका जो, क्योंकि वो स्वयं ब्रह्म स्वरूप हैं, तो जब वो स्वयं प्रकट हुए तो उनके मस्तक पे जो है उनका मुख जो है मुखमंडल चमक रहा था ब्रह्ममय तेज से, और जटाओं जटाएं धारण की हुई थी। और यहाँ बहुत सुंदर कहा उन्होंने कि वो उस समय किस रूप में सामने आए। उन्होंने प्रथम आश्रम, देखिए चार आश्रम होते हैं, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। तो जो प्रथम आश्रम होता है वो ब्रह्मचर्य आश्रम होता है, उसमें विद्यार्थी के को केवल मात्र अपने विद्या अध्ययन में रहना होता है। हमें कौन से वस्त्र, अच्छे अच्छे वस्त्र पहनने हैं, हमारी साज सज्जा कैसी होगी, ऐसा नहीं होता। ये जो उन्होंने रूप धारण किया है वो एक ब्रह्मचारी का है, एक विद्यार्थी का है जो विद्या अध्ययन करने के लिए आता है। तो उन्हें देखकर ऐसा ही लग रहा था कि ये एक ब्रह्मचारी हैं जिन्होंने जो शरीरधारी ब्रह्मचारी उस आश्रम में प्रवेश किए हैं। तो अब पार्वती के सम्मुख जो है वो शिवजी एक अलग रूप लेकर एक ब्रह्मचारी के रूप में प्रवेश कर चुके हैं, ताकि पार्वती इनको पहचान ना पाए और पार्वती के विषय में जो भी उनके अंदर जो और जिज्ञासा है उनको भी परख सकें, ताकि बाद में पार्वती और शिव का जो है वो मिलन हो सके। तो दोस्तों, आपके सामने पार्वती और शिव के प्रेम को, शिव के प्रेम को प्राप्त करने के लिए पार्वती किस तरह से तपस्या करती है, इन तीस श्लोकों के माध्यम से मैंने आपको कुछ बताया। और मैं आशा करती हूँ कि आज के संदर्भ में भी हम अपने जीवन में इसको ढालेंगे। इस तरह नहीं कि गर्मी सर्दी धूप में बैठ के हम बाहर निकल के और तपस्या करने लग जाएं। तपस्या का अर्थ है कि हम गर्मी सर्दी वर्षा से किसी प्रकार से भी भयभीत ना हो, किन्हीं कठिनाइयों से भी ना डरें, सामना करते हुए अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ें, सफलता अवश्य मिलेगी जैसे पार्वती को मिली है। तो इसी के साथ ये हमारा कुमार संभव का जो हमारे पाठ्यक्रम है उसका समाप्त, वो समाप्त होता है। धन्यवाद।
जी, और हम धन्यवाद देना चाहेंगे Dr. Kanta Bhatia को, जिनके माध्यम से हमने Kumarsambhavam पर व्याख्यान आयोजित किए। मित्रों, इन सभी व्याख्यानों को आप सभी के लिए यूट्यूब पर अपलोड कर दिया गया है और इस आखिरी व्याख्यान को भी जो Kumarsambhavam पर आप सभी के लिए हमने आज आयोजित किया, इसे भी यूट्यूब पर अपलोड किया जाएगा। आप इन व्याख्यानों को देखें और उसके उपरांत आपके मन में अगर कोई भी जिज्ञासा हो या फिर अगर आप कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं, सुझाव देना चाहते हैं, तो हमें संपर्क कर सकते हैं info dot C E C at N I C dot in पर। आप सभी से पुनः मुलाकात होगी एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार कांता जी।
धन्यवाद।